सो आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं The Umbrella Academy series के सीजन वन के एपिसोड सेवन को। सो लेट्स स्टार्ट. एपिसोड के शुरू होते ही हमें स्टोरी दिखाई जाती है हैरोल्ड जेनकिंस की, जिसका जन्म हुआ था एक अक्टूबर 1989 में, और ये वही डेट है जिस दिन Umbrella Academy के सभी बच्चों का जन्म हुआ था। बट हम देखते हैं कि हैरोल्ड की मॉम की नॉर्मल प्रेगनेंसी थी, नॉर्मल डिलीवरी थी और इसी वजह से हैरोल्ड नॉर्मल पैदा होता है। बट उसकी परवरिश में कमी हो जाती है। हम देखते हैं कि उसके बर्थ के बाद ही उसकी मॉम की डेथ हो जाती है, जिस वजह से उसके डैड बदल जाते हैं और शराब पी के हैरोल्ड को मारते हैं। फिर एक दिन हैरोल्ड को Umbrella Academy की कॉमिक्स मिलती है, जिसे देखकर उसे भी इच्छा होती है कि वो भी Umbrella Academy ज्वाइन करे और एक सुपर हीरो बने। इसलिए वो उन्हीं के जैसा कॉस्ट्यूम पहन के Umbrella Academy जाता है और वहाँ पे जब सभी कार से उतर रहे होते हैं तभी हैरोल्ड बैरिकेड से कूद के जाता है और डॉक्टर हारग्रेव से बात करता है और बताता है कि उसका बर्थडे 1 अक्टूबर 1989 को है और उसके पास भी पावर्स हैं, लेकिन उसे पता नहीं है, इसलिए वो उसकी हेल्प करें उसकी पावर्स ढूंढने में, जिस पे डॉक्टर हारग्रेव्स उसकी बेइज्जती करके भगा देते हैं। वो कहते हैं कि तुम में कोई पावर्स नहीं है, तुम स्पेशल नहीं हो, तुम्हारी यहाँ कोई जगह नहीं है और निकल जाओ मेरी प्रॉपर्टी से। अब हैरोल्ड पहले से ही गुस्से में था और जब वो घर पे आता है तो उसके डैड उसे मारते हैं क्योंकि वो अजीब सा कॉस्ट्यूम पहने हुआ था और उसे बियर लाने को कहते हैं। हम देखते हैं कि हैरोल्ड बियर लाने के बजाय एक हैमर ले आता है और पीछे से अपने फादर का ही सिर फोड़ देता है और उनकी वहीं पे डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से हैरोल्ड को 12 साल की जेल हो जाती है। फिर हम देखते हैं हैरोल्ड की रिहाई का दिन और वो 12 साल के बाद जेल से निकलता है और सीधा जाकर Umbrella Academy के सामने न्यूज़पेपर पढ़ रहा होता है। तभी वहां से क्लाउस निकलता है और डस्टबिन में अपने फादर का चुराया हुआ बॉक्स खाली कर देता है और वहां से चला जाता है। आगे हम देखते हैं कि हैरोल्ड जाता है उसी डस्टबिन में और डॉक्टर हारग्रीव्स की वो बुक उठा लेता है और यहीं हमें पता चलता है कि हैरोल्ड असल में लेनर्ड है। और फिर हम प्रेजेंट में आते हैं और हमें जो इवेंट्स रिवाइंड हो गए थे उन्हें दिखाया जाता है। हम देखते हैं कि हेजल चाचा से अपने रूम में बहस करने के बाद बाहर चला जाता है और जैसे ही वो बाहर जाता है तो उसे वेंडिंग मशीन के जरिए द कमीशन का एक मैसेज मिलता है जिस पे लिखा था चाचा को मार दो। अब ये वही मैसेज है जिसे नंबर फाइव ने भेजा था न्यूमेटिक ट्यूब के जरिए। दूसरी तरफ डिएगो, नंबर फाइव और एलिसन हैरोल्ड जेनकिंस के बारे में जानने के लिए पुलिस स्टेशन जाते हैं। अब यहाँ पे डिएगो का फ्रेंड यानी डिटेक्टिव पैच का पार्टनर उसे हैरोल्ड की एक फाइल ला के देता है जिसमें उसकी अभी की फोटो और उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड मिल जाता है। और जब एलिसन उस फाइल में लगी फोटो को देखती है तो वो उन सबसे कहती है कि मैं इसे जानती हूँ और उन्हें बताती है कि ये बंदा ही लेनर्ड पीबॉडी है, यानी कि वान्या का बॉयफ्रेंड।
अगले सीन में हम देखते हैं लूथर को पता चल जाता है कि उसे झूठ बोलकर उसकी ज़िंदगी के चार साल छीने गए थे और जब उसे ये धक्का लगता है तो इस बार वो शराब पीने लगता है। अब क्योंकि टाइमलाइन चेंज हुई है तो कोई ना कोई अल्टरनेट पॉइंट ज़रूर आएगा। सो इस बार लूथर बैठ के शराब पीने लगता है, क्योंकि वहाँ पे एलिसन नहीं थी उसको कंफर्ट करने के लिए। अब यहाँ पे लूथर शराब पीने लगता है और नशे में डूब जाता है, जिस पे क्लाउस उसे ये सब करने से रोकता है, लेकिन लूथर क्लाउस को धक्का देकर घर से भाग जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि हेजल और चाचा एक सुनसान से घने जंगल में जा रहे होते हैं। नहीं भाई नहीं, जंगल में मंगल करने नहीं जा रहे हैं, गलत मत सोचना। यहाँ पर चाचा हेजल को धोखे से ले आई होती है, ये कह के कि हमारा खोया हुआ ब्रीफ केस यही मिलेगा, ताकि वो उसे वहीं पे मार के मैटर खत्म कर सके। अब यहाँ पे हेजल काफ़ी सेंटिमेंटल बात कहता है, जो कि प्रीवियस एपिसोड में नहीं दिखाई गई थी। यहाँ हेजल चाचा को बताता है कि वो ये सब काम छोड़कर अपने मन की लाइफ जीना चाहता है। हेजल बताता है कि वो एक पार्टनर के साथ बची हुई ज़िंदगी शांति से और प्यार से गुजारना चाहता है और वो एग्ज़ाम्पल के लिए किसी बर्ड को लेता है। अब यहाँ पे चाचा को लगता है कि हेजल उससे प्यार करता है, इसलिए वो ये सब काम छोड़कर उसके साथ जीना चाहता है। फिर हम देखते हैं कि वो दोनों वापस घर पे आते हैं, जहाँ हेजल चाचा से कहता है कि वो खाना लेने के लिए जा रहा है, बट असल में हेजल एग्नेस से मिलने गया था। आगे हम देखते हैं कि जब डिएगो नंबर फाइव और एलिसन लेनर्ड के घर जाते हैं तो उन्हें वहाँ पे Umbrella Academy के हीरोज़ की फिगर स्टैचूज मिलती हैं। वो तीनों वहाँ की तलाशी ले ही रहे होते हैं कि तभी नंबर फाइव कोलैप्स होके गिर जाता है और जब एलिसन नंबर फाइव को चेक करने के लिए उसके कपड़े उठाती है तो वो देखती है कि नंबर फाइव के पेट पे गोली लगी है। अब ये गोली नंबर फाइव को तब लगी थी जब वो द कमीशन के हेडक्वार्टर में हैंडलर से लड़ रहा होता है। अब यहाँ पे नंबर फाइव उन दोनों से कहता है कि तुम लोग अपना काम करो, मैं ठीक हूँ, बट तभी नंबर फाइव बेहोश हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि लेनर्ड वान्या को अपनी दादी के घर लेकर आता है और जब वान्या उससे पूछती है कि हम यहाँ पर क्यों आए हैं तो लेनर्ड बताता है कि वो यहाँ पर वान्या को उसकी सुपर पावर पे कंसंट्रेट कराने को लाया है, ताकि वो हमेशा के लिए अपने भाई बहनों से नीचे ना रहे। अगले सीन में हम देखते हैं कि हेजल एग्नेस के साथ बात कर रहा होता है। हेजल उसे बताता है कि वो कहीं बाहर जा रहा है अपने काम को छोड़कर, क्योंकि वो थक गया है ऐसे काम करते करते और अब उसे अपनी लाइफ जीना है एग्नेस के साथ। वो उसके साथ कहीं दूर चले जाना चाहता है। अब यहाँ हेजल इनडायरेक्टली उसे प्रपोज कर देता है और यहाँ पे एग्नेस भी पहले तो मना करती है, लेकिन फिर उसके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है। फिर उन दोनों के बीच एक रोमांटिक एंगल आता है और हम देखते हैं कि चाचा हेजल को एग्नेस के साथ रोमांस करते हुए देख लेती है, जिस पे वो भड़की हुई होती है और फिर हेजल वहाँ से अपनी कार में बैठ के निकल देता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि बेन और क्लाउस आपस में बहस कर रहे होते हैं। क्लाउस लूथर के पीछे नहीं जाना चाहता था, लेकिन बेन उसे बताता है कि अभी कंडीशन क्या चल रही है।
वो बताता है कि अगर क्लाउस ऐसे कहीं फंस जाता तो लूथर हर हाल में उसे बचाने आता। अब यहाँ बेन के समझाने पर क्लाउस लूथर के पीछे जाके उसे ढूंढने का सोचता है। आगे हम देखते हैं कि एलिसन और डिएगो नंबर फाइव को उठाकर Umbrella Academy ले आते हैं और उसकी मरहम पट्टी कर रहे होते हैं। तभी डिएगो मॉम को देखता है और वो उन्हें स्टार्क देखकर हैरान हो जाता है। अब पिछले एपिसोड में चीज़ें अलग थीं, लेकिन टाइमलाइन चेंज होने की वजह से यहाँ पर डिएगो मॉम से बात करता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि क्लाउस लूथर को एक क्लब में पाता है, जहां लूथर अपनी शर्ट उतार कर डांस कर रहा होता है बिना किसी टेंशन के, और वो ड्रग्स की गोली लेने ही जाता है जिसपे क्लाउस उसे रोक देता है और वो गोली फेंक के कहता है कि ये मत करो, तुम इसके लिए बहुत सही हो। दूसरी तरफ क्लाउस ने भी काफ़ी टाइम से ड्रग्स नहीं लिए थे, जिसका साइड इफेक्ट उस पर होना स्टार्ट हो जाता है। सडनली वहाँ की सारी आवाज़ से उसको प्रॉब्लम होने लगती है और तभी हम देखते हैं कि उसे डेव की डेड बॉडी दिखती है, जिसे देखकर वो रोने लगता है। आगे हम देखते हैं कि डिएगो और एलिसन आपस में बात कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ मॉम नंबर फाइव की पट्टी बदल रही होती हैं, जिसके बाद वो दोनों नंबर फाइव को मॉम की केयर में छोड़कर निकल देते हैं लेनर्ड का दूसरा घर देखने के लिए। अब रास्ते में डिएगो को पुलिस ट्रैक कर रही होती है। तभी डिएगो एलिसन को कहता है कि मुझे इनसे निपटना होगा, तब तक तुम लेनर्ड की दादी का घर चेक कर लो। आगे हम देखते हैं कि एलिसन वहां से निकल देती है, बट तभी डिएगो को पुलिस घेर लेती है, जिस पर वो अपना हथियार फेंक कर सरेंडर कर देता है। फिर पुलिस उसे पकड़ लेती है और उसे जेल में डाल देती है। आगे हम देखते हैं कि लेनर्ड वान्या को झील के किनारे लेकर आता है और उसे कहता है कि तुम अपनी पावर्स पे फोकस करो और उस बोट को मूव करके देखो। अब यहाँ पे वान्या बहुत ट्राई करती है बट कुछ होता नहीं, जिस पे लेनर्ड काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो जाता है, बट तभी वो अपने गुस्से को कंट्रोल करता है। इन दोनों के बीच रोमांटिक एंगल आता है। फिर वो दोनों डिनर पे जाने का प्लान बनाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब हेजल वापस घर जाता है तो एक लेटर लिखता है कि वो एग्नेस के साथ कहीं जा रहा है, लेकिन वो उसे बता नहीं पाता है। और जब वो डस्टबिन देखता है तो उसमें वही मैसेज था जो कि नंबर फाइव ने भेजा था, जिसमें लिखा था हेजल को मार दो। अब यहाँ पे हेजल की भी खिसक जाती है तो वो अपना मैसेज बाथरूम में चिपका के शावर ऑन कर देता है और जब चाचा उसे मारने आती है तो वो वहाँ फंस जाती है, क्योंकि पीछे से हेजल आ जाता है और चाचा के सिर पे मार के उसे बेहोश कर देता है। आगे हम देखते हैं क्लब का सीन, जहां लूथर को तीन लोग मारने आ रहे होते हैं, जिसमें से एक बंदा डेव की तरह दिखता है। अब यहाँ पे बेन क्लाउस को समझाता है कि जाओ और लूथर को बचाओ, जिस पे क्लाउस हिम्मत दिखाता है और उसे बचाता है, लेकिन यहाँ पर वो आदमी इतना पावरफुल था कि वो क्लाउस को एक ही बार में पटक देता है।
अगले सीन में हम देखते हैं कि वो एक ब्लैक एंड व्हाइट सी जगह पर उठता है, जहाँ पे उसकी टी शर्ट को छोड़कर बाकी सारी चीज़ें कलरलेस थी। तभी उसे गॉड मिलती हैं, जो कि एक बच्ची के रूप में थी और वो साइकिल चला रही होती है। वो क्लाउस से कहती है कि जल्दी जाओ, कोई तुम्हारे लिए वहाँ पर इंतज़ार कर रहा है। अब यहाँ पर क्लाउस को लगता है कि वहाँ पे डेव है, लेकिन जैसे ही वो उस शैक में एंटर करता है तो वो शैक एक सैलून बन जाता है और तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे क्लाउस के फादर यानी डॉक्टर हारग्रीव्स आ जाते हैं। अब पहले तो डॉक्टर हारग्रीव्स क्लाउस को बहुत सुनाते हैं, डांटते हैं उसकी लाइफ को लेकर, और तभी हमें एक बहुत ही शॉकिंग ट्रुथ पता चलता है। यहाँ पे डॉक्टर हारग्रीव्स उसे बताते हैं कि उनकी डेथ ना तो नेचुरल थी और ना ही मर्डर, बल्कि उनकी डेथ इंटेंशनल थी। वो बताते हैं कि उन्हें अपने बच्चों को एक साथ लाना था, जिसके लिए कुछ बड़ा होना ज़रूरी था, जैसे कि कोई दुर्घटना, अदरवाइज वो लोग नहीं आते, और इसीलिए उन्होंने खुद की डेथ प्लान की और खुद को सेक्रीफाइस कर दिया। अब यहाँ पे हम गेस कर सकते हैं कि डॉक्टर हारग्रीव्स को ये बहुत पहले से पता था कि कयामत आने वाली है और इसी वजह से उन्होंने Umbrella Academy फॉर्म की। अब डॉक्टर हारग्रीव्स क्लाउस को शायद कयामत से निपटने के लिए कुछ बताने ही वाले थे कि तभी वो रियल वर्ल्ड में जाग जाता है। और फिर हम देखते हैं कि वान्या और लेनर्ड खाना खाने के बाद पार्किंग लॉट में अपनी कार लेने जा ही रहे होते हैं, तभी वो देखते हैं कि कुछ लोग शराब पी रहे होते हैं उनकी कार पे और वो लोग वान्या के साथ बदतमीजी करते हैं, जिस पे लेनर्ड को गुस्सा आ जाता है और जब वो उन्हें रोकने आता है तो हम देखते हैं कि वो लोग लेनर्ड को बुरी तरह से पीटने लगते हैं और फिर लेनर्ड को इस हालत में देखकर वान्या बीच में आ जाती है उसे बचाने के लिए, और वो जैसे ही हेल्प करके चिल्लाती है तभी उसकी बॉडी से एक वेव टाइप कुछ निकलती है, जिसके इफेक्ट से वो तीनों लोग दूर जाकर गिरते हैं और वो दोनों बच जाते हैं। आगे हम देखते हैं कि हेजल चाचा को हथकड़ी लगा के बांध देता है। अब यहाँ पे चाचा हेजल से कहती है कि तुम मुझे मार दो, वरना मैं यहाँ से निकल के तुम्हें और तुम्हारी उस बुढ़ी दोनों को ही मार दूंगी, जिस पे हेजल उसे मारने से इनकार कर देता है क्योंकि वो उसके साथ काफ़ी साल बिताया था, वो किसी को भी मार सकता है लेकिन चाचा को नहीं। अब उसके पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उसे मार सके, तो फिर वो उसे वैसे ही छोड़ के वहाँ से निकल देता है। फिर हमें कई सारे शॉट्स दिखाए जाते हैं जिनमें हम देखते हैं कि क्लाउस और बेन एक साथ घर वापस आ रहे होते हैं, डिएगो जेल में होता है और फिर हम देखते हैं कि वान्या लेनर्ड को लेकर हॉस्पिटल जाती है और वहाँ हमें पता चलता है कि लेनर्ड की राइट I पूरी तरह से डैमेज हो चुकी है और उसको कई जगह भारी इंजरीज भी आई होती हैं। एक शॉट में हम देखते हैं लूथर उस लड़की को किस कर रहा होता है और लास्ट में हम देखते हैं कि एलिसन लेनर्ड की दादी का घर देखने जा रही होती है और यहीं पे एपिसोड सेवन खत्म हो जाता है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सबको पसंद आई होगी और अगर आई है तो इस वीडियो को लाइक कर शेयर करें और ऐसे कंटेंट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।